Hello friends, welcome to StudyIQ. StudyIQ में आपका स्वागत है। इस बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट को आज डिस्कस करेंगे जो कुछ सालों पहले करी गई थी, yakub memon का एग्जीक्यूशन या yakub memon को जब फांसी दी गई थी तो काफ़ी इस पे चर्चा शुरू हुई थी कि क्या ये जस्टिस हो रहा है या इनजस्टिस हो रहा है, क्या ये ठीक है या गलत है। तो yakub memon का एग्जीक्यूशन ठीक था या गलत था, ये डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आपको ये बता दूं, yakub memon 1993 मुंबई ब्लास्ट में अक्यूज रहे हैं। ये वीडियो प्रस्तुत करूंगा मैं आयुष सांघी। ध्यान रखें, जो कैंडिडेट्स लॉ एंट्रेंस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, क्लैट की, एलेट की, DULLB की वगैरह वगैरह काफ़ी सारे एंट्रेंस एग्जाम्स हैं, उन सब के लिए ये वाला वीडियो रेलेवेंट रहेगा समझने के लिए कि लॉ के प्रोविजंस किस तरीके से कैपिटल पनिशमेंट में, कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी में, rarest of the rare doctrine में फ्रेम करे जाते हैं। आइए डिस्कस करें कि कब से ये केस शुरू होता है। yakub memon को फांसी लगाई गई 2015 में नागपुर सेंट्रल जेल में 30 जुलाई वाले दिन 2015 में इनको फांसी लगाई गई। क्यों लगाई गई? क्योंकि इनका नाम जो है मुंबई सीरियल ब्लास्ट से जोड़ा गया था। उनके एग्जीक्यूशन पे उनकी जब फांसी हुई तो उस पर काफ़ी ज़्यादा चर्चा हुई, काफ़ी हल्ला मचाया गया, क्योंकि काफ़ी लोग ये सोच रहे थे कि इनका जो नाम है ये ज़बरदस्ती घसीटा गया है और अगर इनका इन्वॉल्वमेंट है भी ब्लास्ट में तो भी इनको फांसी की सज़ा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इनके जो भाई हैं वो इन्वॉल्व थे, ना कि ये डायरेक्टली इन्वॉल्व थे। yakub memon का एग्जीक्यूशन समझते हैं। yakub memon है कौन? Who is Yakub Memon? इनका पूरा नाम है याकूब अब्दुल रज़ाक मेमन, जो कि एक इंडियन टेररिस्ट के हिसाब से इक्वेट किए गए हैं, जिनका जन्म मुंबई में हुआ था। मेमन परिवार के पहले ऐसे शख्स जो कि एक अंग्रेजी मीडियम स्कूल में गए, उसके बाद बीकॉम करने के बाद इन्होंने चार्टर्ड अकाउंटेंट की डिग्री हासिल करी थी। इनकी एक सीए फर्म थी AR and sons, जिसके तहत इनको बेस्ट सीए के अवार्ड से नवाजा गया था मुंबई में। फ़र्क ये पड़ता है कि अब इन्होंने अपना जो बिजनेस है वो सीए फर्म से हटाकर एक्सपोर्ट्स की तरफ फोकस करना शुरू करा, और वो भी एक्सपोर्ट्स कहाँ से कहाँ तक, मिडिल ईस्ट से इंडिया तक और इंडिया से मिडिल ईस्ट तक वो मीट प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट इंपोर्ट किया करते थे। जो पैसा इन्होंने यहाँ से कमाया था उसी के तहत उन्होंने मुंबई ब्लास्ट में जितना RDX आया था उसको फाइनेंस किया था। Yakub has been earning quite well through his business और इन्होंने फाइनेंस करे थे मुंबई बॉम्ब ब्लास्ट का सारा रॉ मटेरियल जो कि मिडिल ईस्ट से मंगवाया गया था। तो इनके साथ जितने भी लोग को अक्यूज थे, ये चार्जेस इनके खिलाफ फ्रेम करे गए थे। ये है yakub memon की आइडेंटिटी। इनके जो बड़े भाई हैं टाइगर मेमन, उन्होंने ब्लास्ट प्लान करे थे, उनको फाइनेंसेस की हेल्प छोटे भाई यानी कि yakub memon से मिली थी। तो इनके खिलाफ क्या क्या चार्जेस फ्रेम किए गए हैं ये समझते हैं। The charges framed against Yakub Memon.
The charges were that Yakub Memon was booked for the following charges. अब ये देखिए, एग्जामिनेशन के लिए रेलेवेंट रहेगा, आपको पता होना चाहिए कि किस किस चार्जेस को फ्रेम करा जा सकता है एक इंडियन टेररिस्ट के खिलाफ या एक ऐसे इंसान के खिलाफ जो टेररिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से हिंदुस्तान के अगेंस्ट कोई कॉन्स्पिरेसी कर रहा है। तो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, उन्होंने एस्केप प्लान करा था मेमन फैमिली का हिंदुस्तान से जब ब्लास्ट हो गए उसके बाद उन्होंने टेररिस्ट को फैसिलिटेट करा, अबेट करा, फैसिलिटेट करा, उनको पैसे प्रोवाइड करे, उनको आर्म्स प्रोवाइड करे, उनको हेल्प प्रोवाइड करी। He funded and sent 15 youth to Pakistan. Pakistan 15 लोगों को भेजा गया ट्रेनिंग के लिए ताकि वो आर्म्स और एमुनिशन की ट्रेनिंग लेकर वापस आ सके। उसके बाद उनके ऊपर और चार्जेस थे जहां पर illegal possession and transportation of arms and ammunition, कि ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं आर्म्स एमुनिशन कहीं और किसी और कंट्री से हिंदुस्तान में आ रहे हैं और वो इलीगली पोजेस किए गए हैं, और possessing explosive with intent to endanger lives जो कि RDX है। तो ये चार तरह के चार्जेस इनके ऊपर फ्रेम करे गए। इन चार चार्जेस के तहत इनको एग्जीक्यूट किया गया, इनको फांसी की सजा लगाई गई। ये सारे इंडियन पीनल कोड CrPC के तहत सारे चार्जेस फ्रेम किए जाते हैं। तो क्या ये जस्टिफाइड है या नहीं है? देखिए, the case history of Memon clearly depicts him as a treacherous criminal who has been actively involved in all the terrorist activities, जो कि मुंबई सीरियल ब्लास्ट से रिलेटेड थे। इनका नाम काफी जगह जोड़ा गया था, जैसा कि आपको चार्जेस में बताया। अगर मल्टीपल चार्जेस हैं तो मल्टीपल काम किए थे और मल्टीपल कॉन्स्पिरेसीज इन्होंने करी थी हिंदुस्तान के खिलाफ। उन्होंने फंड करा था 15 यूथ को ताकि वो बाहर जाके ट्रेनिंग लेकर आ सके, आर्म्स और एमुनिशन यूज करना सिखा सके और बॉम्ब बना के ब्लास्ट करना सीख सके। उन्होंने अबेट करा टाइगर मेमन और उनके परिवार को एस्केप करना हिंदुस्तान से, जिसमें उन्होंने दुबई और पाकिस्तान की टिकटें बुक कराई थी। तो क्या ये जस्टिफाइड है या नहीं है, ये चार्जेस के हिसाब से फ्रेम किया जा सकता है। उनका जो कॉन्टैक्ट है वो दाऊद इब्राहिम के साथ भी था, क्योंकि ये भी कहा जाता है कि दाऊद इब्राहिम ने ये सारे एक्ट्स को फंड किया है, पैसा यहां से भी आया था। इनको और कन्विक्ट किया गया है disguising and keeping safe the explosive bags provided to him from the Mumbai serial bombs. इन्होंने छुपाए बॉम्ब, इन्होंने कहीं कहीं RDX को छुपाया, RDX को पानी में गिरा के उसको छुपाने की कोशिश करी। तो काफ़ी सारे इनके अगेंस्ट चार्जेस फ्रेम किए जा सकते हैं। ये सारे चार्जेस इनके खिलाफ फ्रेम करे गए और ब्लास्ट के तुरंत बाद इनको नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से गिरफ्तार किया गया। तो ये जस्टिफिकेशन इसके बेसिस पे आप फिगर आउट कर सकते हैं कि क्या इनको फांसी लगना जस्टिफाइड था या नहीं था। तो जस्टिफिकेशन प्रूफ करेंगे कुछ चार्जेस लगा के और कुछ आर्ग्यूमेंट्स देके। देखिए, under section 21 of the act IPC, unless contrary is proved, ये क्या कहता है, any person who is found aiding or abetting financially any person involved in the terrorist attack, किसी को जो कि टेररिस्ट अटैक से लिंक्ड है, इस केस में टाइगर मेमन ये टेररिस्ट अटैक से डायरेक्टली लिंक्ड है, इनको एड करा, अबेट करा पैसों के तहत, पैसों की मदद से। Have in possession of arms, इनके पास आर्म्स का पोजेशन भी था, then the person is presumed to be guilty, इनको गिल्टी फ्रेम करा जाएगा, गिल्टी प्रूफ करा जाएगा, ऐसा ये लॉ कहता है। According to the language of this provision, Yakub Memon can be considered guilty prima facie क्योंकि उनको इस तहत गिरफ्तार किया गया था कि उनका जो कॉन्वर्सेशन था वो एड और अबेट करने का था फाइनेंशियली टेररिस्ट को, और जो कराची टेप्स थे उनके काफ़ी सारे कॉन्वर्सेशंस टेररिस्ट के साथ रिकॉर्ड किए गए थे जो कि उनके खिलाफ एक एविडेंस बन के रह गए थे। तो ये बिल्कुल जस्टिफाइड है हमारे इंडियन पीनल कोड के इनको गिल्टी प्रूफ किया गया। तो इस गिल्ट के तहत ये जस्टिफाइड है जहां पे प्रोविजंस इसके खिलाफ एस्टैब्लिश होते हैं। अब यहाँ पे सवाल ये नहीं है कि हम ये वाला केस डिस्कस कर रहे हैं कि जस्टिफाई करें ना करें। देखिए, चार्जेस हैं, जस्टिफाइड है, एविडेंस है, तो उनको फांसी की सज़ा लगाई गई। जो बड़ा मुद्दा यहाँ डिस्कशन का आता है वो आता है कैपिटल पनिशमेंट का, एग्जीक्यूशन का, फांसी का। तो सारी की सारी डिबेट बहुत सारी कंट्रीज में उठी है इंक्लूडिंग इंडिया कि क्या कैपिटल पनिशमेंट किसी भी टेररिस्ट के लिए, किसी भी आतंकवादी के लिए, किसी भी इंसान के लिए जस्टिफाइड है या नहीं है। इस कैपिटल पनिशमेंट की पोजीशन इंडिया में क्या है? तो इसके खिलाफ काफ़ी सारे आर्ग्यूमेंट्स दिए गए हैं, इसके फॉर काफ़ी सारे आर्ग्यूमेंट्स दिए गए हैं। तो इसको मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि कैपिटल पनिशमेंट होता क्या है और कैपिटल पनिशमेंट के खिलाफ और उसके फॉर क्या क्या चार्जेस फ्रेम किए गए हैं। तो देखिए, कैपिटल पनिशमेंट एक ऐसी चीज़ है जिसके तहत आप किसी को पनिश करते हो as with death penalty, that is called as capital punishment. तो डेथ पेनल्टी के तहत आपने कैपिटल पनिशमेंट दिया, अब उसमें फांसी भी लगाई जा सकती है और कई प्रकार के तरीके हैं जिससे डेथ पेनल्टी को एग्जीक्यूट करा जाता है। तो कैपिटल पनिशमेंट बहुत घोर क्राइम्स के खिलाफ होती है, बहुत घोर घोर क्राइम्स के खिलाफ होती है, जहां पे यह देखा जाता है कि ये चीज़ दी जानी चाहिए या नहीं दी जानी चाहिए, इसके पोजिशन क्या है। जजेस के बीच में इसको लेके कंफ्यूजन है, लोगों के बीच में इसको लेके कंफ्यूजन है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, तो इसका पोजीशन डिटेल में जानते हैं। So what is capital punishment? Capital punishment or death sentence is where the life of a person is taken away by the state as punishment. तो एक सजा के तहत उसकी जिंदगी ले ली जाती है, यानी कि उसका जीवन ले लिया जाता है क्योंकि उसने कोई ऑफेंस कमिट किया होता है। इसे कैपिटल पनिशमेंट कहा जाता है। सिंपल लैंग्वेज में आप डेथ पेनल्टी को कैपिटल पनिशमेंट कहते हो। Doctrine of rarest of the rare case, यहां से हिंदुस्तानी प्रोविजन शुरू होता है, इंडियन लॉज का प्रोविजन शुरू होता है। रेयरेस्ट ऑफ the rare, देखिए कैपिटल पनिशमेंट या फांसी की सजा दी जाती है rarest of the rare case में, कि मतलब किसी ने बहुत ही घोर अपराध करा हो, बहुत ही ज्यादा बड़ा ऑफेंस करा हो, तो उसको आप कैपिटल पनिशमेंट दोगे। अब सवाल कंफ्यूजन का यहीं से शुरू होता है कि रेयरेस्ट ऑफ the rare होता क्या है, what is the rarest of the rare, कौन डिसाइड करेगा कि ये act rarest of the rare है, ये रेयरेस्ट ऑफ the rare नहीं है। The expression rarest of the rare case was first used by the court in the case of Bachan Singh versus State of Punjab. इसमें यूज किया गया था। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने एनालाइज करा और ये सवाल उठाया कि कैपिटल पनिशमेंट इनको ग्रांट की जानी चाहिए या नहीं ग्रांट की जानी चाहिए। तो कोर्ट ने गाइडलाइंस ले डाउन करी और डिटरमिन करा कि ऐसे कौन कौन से सर्कमस्टांसेस हैं जिसके तहत हम ये एस्टैब्लिश कर पाएंगे कि कोई भी crime rarest of the rare है या नहीं है।
If any crime is rarest of the rare तो ऑटोमेटिकली उनको कैपिटल पनिशमेंट दी जानी चाहिए, नहीं तो नहीं दी जानी चाहिए। तो ये भी कोर्ट के इंटरप्रिटेशन पे है। देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, कोई भी लॉ एब्सोल्यूट नहीं होता, सारी चीज़ें आप कागज़ पे लिख नहीं सकते, कानून में लिख नहीं सकते। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि इंटरप्रिटेशन पे होती हैं। तो इंटरप्रेट करता कौन है? इंटरप्रेट जाहिर सी बात है कोर्ट करता है, कोर्ट की लैंग्वेज में। उसको doctrine of rarest of the rare case कहा जाता है। सो अगर कोई ऑप्शन है कैपिटल पनिशमेंट अवॉर्ड करने का, even after taking into consideration all mitigating factors. Mitigating factors मतलब किसी का कोई अपराध है, उस अपराध के तहत उसको डेथ पेनल्टी मिल रही है, तो उस डेथ पेनल्टी को मिटिगेट करने के लिए, हटाने के लिए, मिनिमाइज करने के लिए आप कई सारे फैक्टर्स, रीजंस ढूंढते हो। अगर आपको कोई फैक्टर मिलता है तो आप उसकी डेथ पेनल्टी को हटा देते हो। अगर कोई फैक्टर नहीं मिलता है तो इसका मतलब मिटिगेटिंग फैक्टर्स कुछ है ही नहीं, मतलब उनको सजा मिलने के खिलाफ कोई फैक्टर है ही नहीं। Only then it should be awarded, तभी इनको अवार्ड किया जाना चाहिए। Rarest of the rare case का डॉक्ट्रिन। ऐसा फैक्टर जो कि इतना अनकॉमन हो जहां पे वो मिटिगेट ही नहीं हो पा रहा हो, उसकी जो डेथ पेनल्टी से माफी है वो चीज हटाई जा सके, तो उसको rarest of the rare option कहा जाता है। तो rarest of the rare option में अगर कोई मिटिगेटिंग फैक्टर मिले, फांसी की सजा ना लगे, तो ऑटोमेटिकली वो डेथ पेनल्टी लाइफ इंप्रिजनमेंट में कंफर्म हो जाती है या कन्वर्ट हो जाती है। तो इसको doctrine of rarest of the rare कहा जाता है। देखिए कई सारी चीज़ें हैं, ये बिल्कुल ब्लैक और वाइट में नहीं है, बहुत ज़्यादा ग्रे एरिया है, बीच का एरिया है, जो कि अभी भी इंटरप्रिटेशन पे बेस्ड है। तो उस इंटरप्रिटेशन के तहत ही yakub memon को फांसी लगाई गई थी। कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी क्या है कैपिटल पनिशमेंट की, आइए देखते हैं। कैपिटल पनिशमेंट एक बहुत हाईली डिबेटेड टॉपिक है दुनिया में, सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं, दुनिया में। हिंदुस्तान में भी इसको कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ माना जाता है कुछ लोगों द्वारा, कुछ जो ऐसे इंटरप्रेटर्स हैं, कुछ जजेस हैं, कुछ लॉ इंटरप्रेटर्स हैं सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के, जो ये कहते हैं कि कैपिटल पनिशमेंट जो है वो आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 को वायलेट करता है, यानी कि राइट टू इक्वालिटी और राइट टू लाइफ को वायलेट करता है। किसी की लाइफ आपने छीन ली तो जाहिर सी बात है राइट टू लाइफ को वायलेट करता है, लेकिन लाइफ क्यों छीनी है उस पर क्वेश्चन आता है। तो इसी में कई सारे आर्ग्यूमेंट्स दिए जा सकते हैं। तो सबसे पहले डिस्कस करेंगे आर्ग्यूमेंट्स जो कैपिटल पनिशमेंट के खिलाफ दिए जाते हैं। What are the argument against given against the capital punishment? तो रिस्क ऑफ, सबसे पहला आर्ग्यूमेंट तो यही है कि कोई इनोसेंट पर्सन हो, कोई जो ऐसा हो जिसने ऑफेंस ना कमिट करा हो, जिसको फ्रेम किया जा रहा हो, उसको बेचारे को फांसी लग जाएगी, रिस्क ऑफ एग्जीक्यूशन है। देखिए ऐसा होता नहीं है, ये फिर भी एक तरह का अगेंस्ट में इन्होंने ग्राउंड होल्ड कर रखा है और ये ग्राउंड ठीक भी है। There are no full proof criteria to determine what constitutes rarest of the rare case. ये चीज़ है, ये बिल्कुल एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर डिबेट होना चाहिए। Rarest of the rare case क्या होता है, ये इंटरप्रिटेशन पे है। अब किसी के हिसाब से rarest of the rare case हो, किसी के हिसाब से ना हो। कोई बेंच ये बोलती है कि रेयरेस्ट ऑफ the rare है, दूसरी बेंच बोलती है कि नहीं है, तो इस वजह से कोई क्राइटेरिया नहीं है। तो अभी जैसे हमने बताया कि अगर कोई मिटिगेटिंग फैक्टर ना मिले तो वो रेयरेस्ट ऑफ the rare है।
तो वैसे केसेस बहुत कम होते हैं। कहीं ना कहीं अगर आप कुछ ना कुछ कानून में ढूंढोगे तो शायद मिटिगेटिंग फैक्टर मिल जाए, तो फिर आप उसे रेयरेस्ट ऑफ the rare नहीं बोलोगे, लेकिन उसका अपराध ये होगा कि वो बहुत बड़ा होगा, टेररिस्ट एक्टिविटी उसने कैरी आउट करी होगी, तो ये दूसरा फैक्टर है। तीसरा फैक्टर है usually the poor and the less fortunate ones are at a greater risk of getting the death sentence. तो गरीब लोगों को डेथ सेंटेंस मिलना आसान है और इनके लिए ज़्यादा रिस्क है क्योंकि इनके पास मीन्स नहीं है एक्सपेंसिव लॉयर को रखने के और अपने आप को डिफेंड करने के। ये तीसरा फैक्टर है। लेकिन देखिए, ये कोई क्राइटेरिया नहीं है बचने का। अगर किसी को फांसी की सज़ा लगती है तो वो लग सकती है, और कोई भी ऐसा कंक्लूसिव एविडेंस नहीं है जो कि डिटर कर सके डेथ की पेनल्टी को। तो कंक्लूसिव एविडेंस अगर होगा तब आप डेथ पेनल्टी दीजिए, लेकिन अगर एविडेंस नहीं है और जज अपने इंटरप्रिटेशन पे कोई सज़ा सुना रहा है तो वो भी एक फैक्टर है जिसके तहत आप डेथ पेनल्टी अनाउंस नहीं कर सकते। तो ऐसे कुछ फैक्टर्स दिए गए हैं जिसके खिलाफ या जिसके पॉइंट ऑफ व्यू से डेथ पेनल्टी अनाउंस करना गलत माना जाएगा या गलत साबित होगा। तो इसी के तहत काफ़ी सारे व्यू पॉइंट्स दिए गए हैं, बहुत बड़े बड़े लोगों ने व्यू पॉइंट्स दिए हैं। जस्टिस कृष्णा अय्यर ने ये बोला है एक केस में, Rajendra Prasad versus state of UP में, जहां पे डेथ पेनल्टी जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स को वायलेट करती है। It is heinous in nature and it is violative of constitutional articles like right to equality, right to freedom of speech and right to life. ये इसको वायलेट करता है। इसी के साथ साथ और भी कहीं बोला गया है, जस्टिस गांगुली ने ये बोला गया है कि डेथ सेंटेंस जो है वो एक बारबेरिक क्राइम है, एंटी लाइफ है, अनडेमोक्रेटिक है और एक इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर है जस्टिसेस के खिलाफ, बेंचेस के खिलाफ जो ये सज़ा को सुनाते हैं। ये जस्टिस गांगुली द्वारा बोला गया है। बच्चान सिंह, जस्टिस PN Bhagwati ने इस केस में बोला था कि डेथ पेनल्टी जो है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और अनडिजायरेबल है, जो कि जस्टिस कृष्णा अय्यर ने भी कहा था। इस कॉन्सेप्ट को क्रिटिसाइज किया गया है इस ग्राउंड पे कि ये इररेवोकेबल है। जाहिर सी बात है, अगर इंसान मर जाएगा तो फिर वो रिवोक कैसे हो सकता है। Hence it is termed as unconstitutional and undesirable. उसके बाद लॉ कमीशन ने 2015 की रिपोर्ट में यह कहा था to recommend the abolition of death penalty except in terror related cases. Terrorist को आप डेथ पेनल्टी सुनाओ, उसके खिलाफ नहीं बोला गया है, लेकिन अगर किसी और को डेथ पेनल्टी सुनाओ उसको अबॉलिश कर देना चाहिए, अबॉलिश ही कर देना चाहिए as per law commission report. तो ये अलग अलग व्यू पॉइंट्स हैं जो कि डेथ पेनल्टी के खिलाफ एक्ट करते हैं। उसके बाद डेथ पेनल्टी के कौन से ऐसे एक्ट्स हैं जो उसके फेवर में एक्ट करते हैं। डेथ पेनल्टी सबसे इफेक्टिव तरीका है to remove unwanted, brutal and dangerous criminals from the society permanently. कि कोई भी, किसी को भी ऐसी सजा मिले जिससे कि उसका जो क्राइम है, उसका जो ऑफेंस है, वो दोबारा कोई करने से पहले 100 बार सोचे या दोबारा कोई करने से पहले समझे कि उसके नतीजे क्या होंगे, तो ऑटोमेटिकली ये चीज़ जो है सोसाइटी में एक डर पैदा करता है। तो ये अनवांटेड, ब्रूटल, डेंजरस क्रिमिनल्स को रिमूव कर देगा जिनकी ज़रूरत नहीं है, जो इतना घोर पाप करते हैं। It acts as a deterrent and it ensures justice to the victims. जिसके साथ अपराध हुआ है उसके दिल से पूछिए, अगर वो उसको सही मायनों में जस्टिस देना है तो जाहिर सी बात है डेथ पेनल्टी को सुनाना ज़रूरी होना चाहिए। Constitution provides for reasonable restriction on freedom under Article 19 and Article 21। बिल्कुल सही बात है, आर्टिकल 19 में रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन प्रोवाइड करे जाते हैं। Right to freedom of speech article 19 है, लेकिन ये एब्सोल्यूट नहीं है। आप कुछ भी कहीं भी खड़े होकर नहीं बोल सकते। आप बोल सकते हो एज लॉन्ग एज आप वायलेंस इंसाइट ना करो, ऐसी चीज़ें ना करो। Article 21 makes right to life and personal liberty conditional and not absolute. जैसा मैंने आपको बताया, condition is unless according to the procedure established by law. And the last is government doesn't have to spend the taxpayers money in maintaining anti social elements. Jail में भी पैसा लगता है मेंटेन करने का कैदियों को, और ये एंटी सोशल एलिमेंट्स है जिनके अगेंस्ट बहुत बड़े बड़े क्राइम्स हैं, बहुत बड़े ऑफेंसेस हैं, बहुत सारे चार्जेस लगे हुए हैं, तो उनको मेंटेन करके पैसा क्यों बर्बाद करना है, इससे बेटर उनको फांसी की सज़ा सुनाओ। तो ये फेवर में कुछ चीज़ें दी गई हैं in terms of capital punishment. इसके बाद आती है प्रेसिडेंट की पावर। प्रेसिडेंट की पावर, मान लीजिए किसी कोर्ट की बेंच ने किसी को फांसी की सज़ा सुनाई है, हाईएस्ट कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ उस विक्टिम के पास जिसको फांसी की सज़ा सुनाई गई है वो अपील कर सकता है प्रेसिडेंट के पास। अगर प्रेसिडेंट उसकी अपील को, दलील को सुनते हैं और प्रेसिडेंट उसको पार्डन ग्रांट करते हैं, उसे कहा जाता है प्रेसिडेंशियल पार्डन। पार्डन का मतलब है कि फांसी की सज़ा उनके ऊपर से हटाई जाती है, उनको लाइफ इंप्रिजनमेंट दिया जाता है। President has the power under Article 72 to grant pardon, reprieve, respite और रिमिशन। पार्डन दे दें कि फांसी की सज़ा नहीं मिलेगी, रिप्रीव कर दें या रिस्पाइट दे दें कि किसी और चीज़ में कन्वर्ट कर दो फांसी की सज़ा को, in case the punishment is a death sentence. तो प्रेसिडेंट के हाथ में सिर्फ और सिर्फ ये पावर है। प्रेसिडेंट प्रतिभा पाटिल ने 35 पार्डन ड्यूरिंग अपने टेन्योर में दिए थे, 35 लोगों को पार्डन दिया था, लेकिन प्रणब मुखर्जी साहब ने 22 मर्सी पिटिशंस को रिजेक्ट कर दिया था, सिर्फ और सिर्फ 2 को मंजूर किया था, 22 को रिजेक्ट कर दिया था। इन जो 22 को रिजेक्ट किया था उसमें से एक थी अजमर आमिर कसाब की और दूसरी थी yakub memon की। तो इन लोगों को प्रेसिडेंशियल पार्डन नहीं मिला था। तो प्रणब मुखर्जी ने बहुत ब्रेव डिसीजन लिया था जिसके तहत इन दोनों आतंकवादियों को इस दुनिया से हटाया गया, इन एंटी सोशल एलिमेंट्स को, इन टेररिस्ट एलिमेंट्स को इस दुनिया से हटाया गया। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि इनको हटाया गया है, लेकिन कैपिटल पनिशमेंट पे डिबेट अभी भी उठती है कि क्या कैपिटल पनिशमेंट दिया जाना चाहिए या वो सही है या नहीं है। तो कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं whether capital punishments are correct और incorrect in terms of certain crimes which are occurred in any country, not just India, in any country. तो yakub memon का जो एग्जीक्यूशन हुआ उसमें सुप्रीम कोर्ट ने इनको सज़ा सुनाई और उसके बाद इनका क्यूरेटिव पिटिशन भी रिजेक्ट हो गया जो कि इनके एग्जीक्यूशन को नहीं रोक पाया। इनका पिटिशन हर जगह से रिजेक्ट हो गया था और डेथ पेनल्टी के तहत इनको एग्जीक्यूट कर दिया गया 30 जुलाई 2015 को। तो ये वही है yakub memon जिन्होंने 1993 ब्लास्ट को फैसिलिटेट करा था। तो चार्जेस आपको पता है, इनको फांसी की सज़ा सुनाई गई है। आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं कि वो ठीक है या गलत है। Thank you so much for watching this video.